Hey guys, so finally NCHM Counselling 2022 के सेकंड राउंड का जो Seat Allotment Result है वो पब्लिश हो चुका है। Result फाइनली NCHM Council के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गया है। सुबह से ये वेबसाइट गड़बड़ चल रहा था, सर्वर एरर था थोड़ा सा, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स परेशान थे। मैं उसके लिए एक वीडियो भी बनाया था, लेकिन ये अभी जो है वो फाइनली सर्वर ठीक हो गया है, ये तकरीबन साढ़े छः के लगभग में। सो अभी आप अपना Result देख सकते हो NCHM Council के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर में। Result को देखने के लिए सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पे रोल नंबर पासवर्ड दे करके सिंपली साइन इन कर लेना है। साइन इन करते ही आपके सामने में जो आपका प्रोफाइल है वो ओपन होकर के आ जाएगा। किस तरीके से इसको ओपन करना है आपने अभी तक सीख लिया होगा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उस लिंक से आप डायरेक्ट ये वेबसाइट पर लैंड कर सकते हो। सो यहाँ पे आपका जो प्रोफाइल है वो फाइनली ओपन होकर के आ गया है। आपको यहाँ लेफ्ट साइड में Seat Allotment Result highlight हो रहा है, यहाँ पे न्यू, इस पे सिंपली हम लोगों ने क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे इस तरीके से एक नया पोर्टल रहेगा आपके सामने में। अब यहाँ पे देख लोगे आप seat allotment activity status for round 2। इसमें अभी तक सब इनकम्प्लीट है क्योंकि अभी तक हम लोगों ने अपना Seat Allotment Result भी नहीं देखा है और ना ही provisional seat allotment letter download किया। तो यहाँ पे आप लेफ्ट साइड में आपको मिल जाएगा Seat Allotment Result, उस पर सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपका जो सीट अलॉटमेंट डिटेल्स है वो ओपन होकर के आ जाता है। यहाँ पे आपका रोल नंबर रहता है, कौन से राउंड में सीट अलॉट हुआ है और इसी के साथ साथ ऑप्शन नंबर आपका कौन सा था, ये सब कुछ पूरी डिटेल से यहाँ पे दिया गया रहता है। साथ ही जो भी इंस्टीट्यूट आपको अलॉट हुआ है वो यहाँ पे क्लियर तरीके से है। जैसे यहाँ पे इस स्टूडेंट को IHM Goa allot हुआ है तो वो भी यहाँ पे डिटेल दिया गया रहता है। अब यहाँ पे नीचे डाउनलोड सीट अलॉटमेंट लेटर पे हम लोगों ने सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करके प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर जो है उसको हम लोग डाउनलोड करके रख लेंगे, ये आगे काम आएगा। इसको डाउनलोड करके और साथ ही हो सके तो इसका प्रिंट आउट भी निकाल के अपने पास रखना। सो फ्रेंड्स सेम इसी प्रोसेस से आपको आपका सेकंड राउंड का Seat Allotment Result देख लेना है। होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम शेयर करें सभी स्टूडेंट्स के पास, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो NCHM Counselling और होटल मैनेजमेंट से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए Hotel Management Helper YouTube channel को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सारे इंपॉर्टेंट अपडेट की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।